आज 22 अक्टूबर के दिन को तीन एतिहासिक घटनाओं के लिए याद किया जाता है पहली घटना भारतिय स्वतंतरता संग्राम के महान क्रांतिकारी से जुडी है साल 1900 में अश्वा कुल्लाह खान का जन्म हुआ था अश्वा कुल्लाह खान का नाम उन जामबाज क्रांतिकारियों में शुमार है जिन्होंने भारत की आजादी के लिए अपने प्रानों की आहुती दी उनका योगदान का कोरी कान में बेहद अहम था और उनकी वीरता हमें आज भी प्रेरना देती है दूसरी महत्वपूर्ण घटना साल 1963 की है जब भारत की सबसे बड़ी बहुत देशिय नदी घाटी परियोजना भाखडा नांगल को राष्ट्र को समर्पित किया गये यह परियोजना भारत के ओद्योगिक विकास का एक महत्वपूर्ण स्तंब बनी और जल संसाधनों के प्रबंधन में मील का पत्थर साबित हूँ तीसरी घटना 1966 में ब्रिटेन की है जब एक मशूर डबल एजेंट जॉर्ज ब्लेक ने दुसासिक तरीके से जेल से फरार होकर संसनी फैला दीच। जॉर्ज ब्लेक को ब्रिटेन के सबसे खतरनाक चासूसों में से एक माना जाता था जिसने अपनी गुप्ट जानकारिया सोवियत संग को दी थी।